नमस्कार, स्वागत है आपका Khabar HP में। तो आइए जानते हैं हिमाचल के हर छोटे बड़े शहर से जुड़े 30 फटाफट बड़ी खबरों को। इससे पहले यदि आप वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिए और चैनल में नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और आप वीडियो को कहां से देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताइए। मंडी की मस्जिद में मुस्लिम समुदाय ने खुद तोड़ा अवैध निर्माण, लोनिवि की जमीन पर किया था कब्जा। जी हां, मुस्लिम समुदाय ने मंडी के जेल रोड स्थित मस्जिद में अवैध निर्माण गिराने का काम शुरू कर दिया। रविवार को पुलिस और राजस्व विभाग की मौजूदगी में समुदाय ने मस्जिद के बाहर पीडब्ल्यूडी की जमीन से अवैध निर्माण हटाया। वह 10 सितंबर को लोक निर्माण विभाग ने निशानदेही करके यहां अवैध निर्माण पाया था। इसके बाद समुदाय ने एक दीवार को तोड़ने का काम शुरू कर दिया, लेकिन हिंदू संगठनों के प्रदर्शन के चलते अगले दिन काम को रोक दिया गया। बता दें कि बारह सितंबर को आयुक्त कोर्ट के फैसले के बाद मस्जिद को पूरी तरह से सील कर दिया गया था। यहां पर पुलिस बल तैनात कर दिया गया। मैं एसपी साक्षी वर्मा ने बताया कि मस्जिद के बाहर किसी अप्रिय घटना को देखते हुए पुलिस जवान तैनात किए गए। मैं मुस्लिम समुदाय ने खुद ही अवैध निर्माण हटाना शुरू कर दिया है। मैं पुलिस पूरे घटनाक्रम पर नजर रख रही है। शिमला पहुंची प्रियंका गांधी, यहीं से प्रचार के लिए जाएंगी हरियाणा और जम्मू कश्मीर। जी हां, अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी की महासचिव व हरियाणा और जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनाव में स्टार प्रचारक प्रियंका वाड्रा शिमला पहुंच गई है। रविवार दोपहर को करीब एक बजे प्रियंका का काफिला कड़ी सुरक्षा के बीच शिमला के छराबड़ा के लिए रवाना हुआ। बताया जा रहा है कि प्रियंका दिल्ली से सुबह पाँच बजे सड़क मार्ग से शिमला के लिए रवाना हुई थी। वह दोपहर के समय वह शिमला पहुंची। वह शिमला से ही वह देश की सियासत व दो राज्यों में होने वाले विधानसभा चुनावों की गतिविधियों पर नजर रखेगी। प्रियंका का यह निजी दौरा है। इस दौरान उनका किसी से भी मिलने का कार्यक्रम नहीं है। वह हरियाणा व जम्मू कश्मीर में इन दिनों प्रचार अभियान जोरों पर है। इसी बीच प्रियंका शिमला आई है। शिमला मस्जिद बाद में हिंसक प्रदर्शन के लिए विहिप नेताओं, पूर्व पार्षदों समेत 50 लोगों पर मामला दर्ज। जब पुलिस ने रविवार को बताया कि संजौली इलाके में एक मस्जिद के अवैध हिस्सों को गिराने की मांग को लेकर पिछले सप्ताह यहां आयोजित विरोध प्रदर्शन के दौरान हिंसा के लिए विहिप नेताओं, पूर्व पार्षदों और पंचायत प्रमुख समेत 50 लोगों पर मामला दर्ज किया गया। ग्यारह सितंबर को प्रदर्शनकारियों ने सुरक्षाकर्मियों के साथ झड़प की, वह बैरिकेड तोड़ दिए और पथराव किया, वह जबकि पुलिस ने उन्हें तितर बितर करने के लिए पानी की बौछारें और लाठियां चलाई। वह पुलिस और महिलाओं समेत करीब 10 लोग घायल हो गए। यूनिवर्सल कार्टन बना फायदे का सौदा, रिकॉर्ड दाम मिले। यहां एपीएमसी ने भेजे इकहत्तर लाख के अड़तालीस हजार कार्टन। जब प्रदेश सरकार की ओर से सेब की पैकिंग के लिए लागू किया यूनिवर्सल कार्टन बागवानों के लिए फायदे का सौदा साबित हुआ है। यूनिवर्सल कार्टन में बागवानों को उपज के रिकॉर्ड दाम मिले हैं। टेलीस्कोपिक कार्टन में ट्रांसपोर्टेशन के दौरान सेब की गुणवत्ता खराब हो जाती थी। इसके चलते नुकसान के डर से खरीदार फसल को ऊंचे दाम नहीं देते थे, लेकिन यूनिवर्सल कार्टन से फसल खराब होने की चिंता खत्म हो गई है। बता दें कि सरकार ने यूनिवर्सल कार्टन में सेब की पैकिंग के साथ ही यूनिवर्सल पैकेजिंग की भी व्यवस्था की है। यूनिवर्सल कार्टन में विशेष मानकों के आधार पर ही सेब पैक करने को लेकर दिशा निर्देश जारी किए हैं। इसके अनुसार आकार, तहों की संख्या, वजन और क्षमता निर्धारित की गई है। इन मानकों के जरिए फलों की सुरक्षा सुनिश्चित की जा रही है।
जनता को बेहतर सुविधा के लिए आबकारी एवं कराधान विभाग का क्या पुनर्गठन। जी हां, मुख्यमंत्री सुखविंदर सुक्खू ने कहा कि आबकारी एवं कराधान विभाग का पुनर्गठन कर वस्तु एवं सेवा कर विंग और आबकारी विंग बनाए गए। विभागीय कार्यों को सुव्यवस्थित करने और लोगों को बेहतर सेवाएं उपलब्ध करवाने के उद्देश्य से यह पहल की गई है। बता दें कि उन्होंने कहा कि विभाग के पुनर्गठन के तहत अड़तीस नए पद सृजित किए जाएंगे। पुनर्गठन के बाद कॉमन पूल में सतासी कर्मचारी होंगे, जबकि वस्तु एवं सेवा कर विंग में सात सौ अठारह और एक्साइज विंग में छह सौ बत्तीस कर्मचारी होंगे। वहीं सुक्खू ने कहा कि पड़ोसी राज्यों जम्मू कश्मीर, पंजाब और उत्तराखंड ने पहले ही अपने आबकारी व कराधान विभागों को अलग अलग शाखाओं में पुनर्गठित कर दिया और अब प्रदेश भी उसी राह पर आगे बढ़ा है। उन्होंने कहा कि पुनर्गठन से प्रत्येक शाखा में अधिक केंद्रित दृष्टिकोण सुनिश्चित होगा, जिससे पूरे राज्य में सार्वजनिक सेवाओं और नियामक कार्यों में बढ़ोतरी होगी। उन्होंने कहा कि अलग विंग बनाने का निर्णय काफी समय से लंबित था, वह विशेषकर जुलाई दो हज़ार सत्रह से जब जीएसटी अधिनियम लागू किया गया था। वह सरकार ने इसकी आवश्यकता को महसूस करते हुए यह पहल की है। बता दें कि विभाग की कार्यकुशलता और कार्यप्रणाली में सुधार के लिए अलग अलग विंग बनाने की बहुत जरूरत थी। विभिन्न कानूनी संरचनाओं और नियामक आवश्यकताओं को देखते हुए तकनीकी, कानूनी और नियामक पहलुओं पर विशेष प्रशिक्षण बेहतर प्रदर्शन सुनिश्चित करने और जनता को अधिक प्रभावी ढंग से सुविधा प्रदान करने में मदद करेगा। इससे कार्यभार का समान बंटवारा और सुदृढ़ क्षेत्रीय संचालन भी सुनिश्चित होगा। संजौली मस्जिद विवाद में ड्रोन और वीडियो में साठ लोग पत्थरबाजी करते दिखे, मस्जिद तक पहुंचना था मकसद। जी राजधानी शिमला के संजौली में स्थित मस्जिद में हुए अवैध निर्माण के खिलाफ प्रदर्शन में शामिल लोगों के खिलाफ पुलिस ने शिकंजा कसना शुरू कर दिया है। पुलिस धारा एक सौ तिरसठ के उल्लंघन के तहत कार्रवाई कर रही है। पुलिस ने प्रदर्शन में शामिल एक सौ पचासी लोगों की पहचान कर ली है। वह पुलिस का दावा है कि करीब साठ ऐसे लोगों की पहचान की गई है जिन्होंने प्रदर्शन के दिन पत्थरबाजी की थी। वह प्रदर्शनकारियों की पहचान के लिए पुलिस ड्रोन और वीडियो को वीडियो की मदद ले रही है। वह प्रदर्शन में शामिल लोगों के आपराधिक रिकॉर्ड भी खंगाले जा रहे हैं। वह प्रदर्शन में कई ऐसे लोग शामिल थे जिनके खिलाफ पहले भी कई आपराधिक केस दर्ज हैं। वह पुलिस के मुताबिक तकनीक के जरिए ज़्यादातर लोगों की पहचान कर ली जाएगी। इसके अलावा पुलिस प्रदर्शन का संचालन करने वालों के बीच हुई व्हाट्सएप चैट को भी खंगाल रही है। वह पुलिस का दावा है कि प्रदर्शनकारियों का मकसद मस्जिद तक पहुंच मस्जिद तक पहुंचना था और इसे रोकने के लिए ही बल प्रयोग करना पड़ा। इस दौरान छह पुलिसकर्मी भी घायल हो गए थे, जिनमें दो को गंभीर चोटें आई है। शिमला के सुन्नी में गरजे हिंदू संगठन, बोले बाहरी लोगों को हो सत्यापन, लव जिहाद पर भी चिंता। जी हां, संजौली और मंडी में मस्जिदों में किए गए अवैध निर्माण के खिलाफ प्रदर्शन के बाद शनिवार को हिंदू संगठनों ने शिमला के सुन्नी में हल्ला बोला। वहीं लोगों ने बाजार में रोष रैली निकाल लोगों ने जहां संजौली में प्रदर्शनकारियों पर लाठीचार्ज की निंदा की, वहीं सुन्नी क्षेत्र में विशेष समुदाय के लोगों के सत्यापन की मांग की। वहीं लोगों ने कहा कि यहां बाहरी लोगों की संख्या लगातार बढ़ रही है और डेमोग्राफी डेमोग्राफी बदलने की साजिश रची जा रही है। वहीं लोगों ने लव जिहाद के मामले बढ़ने पर भी चिंता जताई। वहीं साथ ही क्षेत्र में बनी मस्जिद की जाँच की मांग उठाई है। वहीं प्रदर्शन के चलते सुन्नी बाजार में दुकानें बंद रही। वहीं सुबह करीब ग्यारह बजे पहले सुन्नी स्कूल की तरफ लोग नारेबाजी करते हुए चौक की ओर बढ़े और जय श्री राम, वंदे मातरम, हिंदू एकता जिंदाबाद के नारे लगाए।
हिमाचल बंद का दिखा व्यापक असर, कारोबारियों ने निकाली रैलियां, हनुमान चालीसा का क्या पाठ। जी हां, Himachal Pradesh में शनिवार को बंद का व्यापक असर दिखा। मैं प्रदेश में कारोबारियों ने रैलियां निकाली। मैं हिंदू संगठनों और व्यापार मंडल की कॉल पर दो से तीन घंटे दुकानें बंद रखी। मैं हनुमान चालीसा का पाठ भी किया। इस दौरान बाहर से आने वाले लोगों के पंजीकरण की मांग उठाई गई। मैं साथ ही संजौली में प्रदर्शनकारियों पर लाठीचार्ज की निंदा की गई। मैं बता दें कि ऊना, अम्ब और दौलतपुर चौक क्षेत्र में दो घंटे तक बाजार बंद रखे गए। रामपुर में शनिवार को बाजार बंद रखा। वहीं रोहड़ू में एक बजे तक दुकानें बंद रही। मैं जिला मुख्यालय कुल्लू में हिंदू संगठनों ने शनिवार को धरना प्रदर्शन किया। मैं संगठनों ने रामशिला से लेकर ढालपुर एसडीएम कार्यालय तक प्रदर्शन कर नारेबाजी की। मैं सैकड़ों की संख्या में एकत्रित लोगों ने हुए हिंदू अच्छा हिंदुओं ने कुल्लू के अखाड़ा बाजार में बनी मस्जिद को हटाने की बात कही। इस दौरान इस दौरान रामशिला में हनुमान चालीसा का पाठ कर धरना शुरू किया। शिमला के बधाल में भारी भूस्खलन, दस अस्थायी घर, सेब के बगीचे तबाह, ग्रामीणों ने भागकर बचाई जान। जी शिमला जिले के रामपुर उपमंडल की बधाल पंचायत के नजदीक शिकारी नाला में शनिवार देर रात करीब 11 बजे अचानक पहाड़ी से भारी भूस्खलन होने से दस अस्थायी घरों समेत सेब के बगीचे तबाह हो गए। वे मलबा और पत्थर गिरने की आवाज़ सुनकर लोग रात को घर छोड़कर सुरक्षित स्थान की ओर भाग गए। वह शिकारी नाला में भूस्खलन की चपेट में आने से आसपास के घरों को भी खतरा पैदा हो गया। और लोगों का कहना है कि जिस तरह से रात को भूस्खलन के दौरान आवाज़ों अच्छा आवाज़ें आ रही थी, उसे लगा कि बादल फटा हो। वह उधर प्रशासन ने बादल फटने की घटना से इनकार किया। बता दें कि बधाल पंचायत के उप प्रधान संजय संजय जिष्टू ने मौके पर पहुंच पहुंचकर स्थिति का जायजा लिया। उप प्रधान ने बताया कि शिकारी नाला में भूस्खलन होने से दस अस्थायी घरों समेत कई लोगों के सेब बगीचों का नुकसान हुआ है। उन्होंने सरकार और प्रशासन से नुकसान का आकलन करके प्रभावितों को मुआवजे देने की मांग की है। मैं साथ ही कहा कि नाले के आसपास के जिन मकानों को खतरा पैदा हो गया है उन्हें बचाने के लिए भी ठोस कदम उठाए जाए। मैं उधर नायब तहसीलदार प्रेम नेगी ने बताया कि देर रात को बधाल के शिकारी नाला में अचानक ऊपरी पहाड़ी से भूस्खलन और चट्टानें गिरने से सेब बगीचों का नुकसान हुआ है। मैं भूस्खलन के चलते जो मकान खतरे की जद में है उनमें रहने वाले लोगों को दूर रहने के निर्देश दिए गए। मैं पटवारी और अन्य कर्मचारी नुकसान का आकलन कर रहे हैं। धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाने पर सोशल मीडिया अकाउंट के खिलाफ एफआईआर दर्ज। जे धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाने के खिलाफ पुलिस ने एट द रेट टीम सात नामक सोशल मीडिया अकाउंट के खिलाफ कोटखाई में मामला दर्ज किया गया। मैं एफआईआर भाजपा प्रदेश प्रवक्ता चेतन बराकटा ने दर्ज करवाई है। बता दें कि चेतन ने कहा कि सोशल मीडिया अकाउंट से Himachal Pradesh के पारंपरिक त्यौहार जागरा में नृत्य करने वाले करने वाले लोगों को आतंक आतंकवादी करार दिया गया। यह आपत्तिजनक पोस्ट हिमाचल की धार्मिक परंपराओं का अपमान है। मैं देवभूमि हिमाचल की पवित्र परंपराओं और धार्मिक मान्यताओं के प्रति इस प्रकार की अपमानजनक टिप्पणी से प्रदेश के लाखों लोगों की भावनाओं को गहरा आघात पहुंचा है। मैं जागरा जैसे धार्मिक आयोजन में नृत्य करने वाले ग्रामीणों को आतंकवादी कहना निंदनीय और अस्वीकार है। मैं इस मामले में कोटखाई पुलिस स्टेशन में एफआईआर दर्ज करवा दी गई है।
राजकीय सम्मान के साथ जवान अरविंद सिंह का अंतिम संस्कार, नारों से गूंजा इलाका, हर आंख नम। जे जम्मू कश्मीर के किश्तवाड़ा इलाके में आतंकवादियों से लोहा लेते समय बलिदान हुए हमीरपुर के लहद गांव के जवान अरविंद का सैन्य सम्मान के साथ अंतिम संस्कार किया गया। मैं सेना में ही कार्यरत छोटे भाई परमजीत ने बलिदानी बड़े भाई अरविंद की चिता को मुख अग्नि दी। मैं पार्थिव देह घर पहुंचते ही चीख पुकार से माहौल गमहीन हो गया। मैं पौने बारह बजे के करीब बलिदानी की पार्थिव देह घर पर पहुंची तो मां और पत्नी रो रो करके बेसुध हो गई। बता दें कि बलिदानी अरविंद सिंह की अंतिम यात्रा में सैकड़ों आंखें नम थी। मैं गांव में पहुंचने से पहले सड़क से गांव तक युवाओं ने बाइक रैली निकालकर बलिदानी अरविंद सिंह को श्रद्धांजलि दी और भारत माता की जय के नारे लगाए। मैं किश्तवाड़ में आतंकवादियों के साथ मुठभेड़ के दौरान सिपाही अरविंद बलिदान हो गए थे। मैं अरविंद सिंह वर्ष 2017 में डोगरा रेजिमेंट में भर्ती हुए थे और राष्ट्रीय राइफल्स में अपनी सेवाएं दे रहे थे। वह अपने पीछे पत्नी इच्छू देवी, डेढ़ वर्षीय बेटे रियांश ठाकुर, पिता राजेंद्र सिंह, माता सरोज कुमारी को छोड़ गए हैं। डेढ़ साल से सिर्फ आश्वासन के सहारे चल रही सरकार, युवा परेशान, जयराम ठाकुर का आरोप। जी नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर ने शिमला से जारी वक्तव्य में कहा कि हर विधानसभा सत्र में रुकी हुई भर्तियों को जारी करने का आश्वासन देती है, लेकिन परिणाम निकालने का प्रयास नहीं कर रही है। वह सरकार बयानबाजी से ही काम चलाना चाहती है, लेकिन युवा अब बेसब्र हो रहे हैं। मैं इंतजार बहुत लंबा हो गया। इसके अलावा सरकार के किसी न किसी प्रतिनिधि का हर दिन अखबारों में बयान आते हैं कि जल्द ही नई भर्तियां निकालेंगी, पुरानी भर्तियों के परिणाम घोषित होंगे, लेकिन यह बातें सिर्फ जुबानी जुबानी जमा खर्च से आगे नहीं बढ़ पाती हैं। सबसे दुखद पहलू यह है कि सरकार परिणाम जारी करने का रास्ता नहीं निकालना चाहती है। वह जानबूझकर भर्तियों को लट, लट, लटका रही है। मैं लगभग दो साल से युवा सड़कों पर इंतजार कर रहे हैं। युवा अब आश्वासनों से थक गए हैं। इतने लंबे समय तक सिर्फ आश्वासनों से काम नहीं चल सकता है। सीएम पद से इस्तीफा देंगे केजरीवाल, परिवार के 10 लोग मलबे में दबे। जी हां, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने कहा कि दो दिनों बाद मैं मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे दूंगा। मैं अरविंद केजरीवाल ने पार्टी कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री पद से इस्तीफे की घोषणा की। उन्होंने कहा कि मैं दिल्ली और देश की जनता से पूछना चाहता हूं कि केजरीवाल ईमानदार है या गुनहगार है। मैं दो दिन के बाद मुख्यमंत्री की कुर्सी से इस्तीफा देने जा रहा हूं और तब तक मुख्यमंत्री की कुर्सी पर नहीं बैठूंगा जब तक जनता अपना फैसला न सुना दे। वहीं उत्तर प्रदेश के मेरठ में बड़ा हादसा पेश आया। यहाँ लगातार कई दिनों से हो रही भारी बारिश से 50 साल पुराना तीन मंजिला एक मकान भरभरा कर गिर गया। हादसे में एक ही परिवार के तीन बच्चों समेत 10 लोगों की मलबे में दब जाने से मौत हो गई है। दूसरे नंबर पर रहे नीरज, एक सेंटीमीटर से चूक गए डायमंड लीग का खिताब। जी हां, विश्व champion Neeraj Chopra Diamond League final 2024 में पुरुषों की भाला फेंक स्पर्धा में खिताब से एक सेंटीमीटर की चूक के साथ दूसरे स्थान पर रहे। मैं बेल्जियम के ब्रुसेल्स में शनिवार को हुए मुकाबले में पेरिस ओलंपिक 2024 के कांस्य पदक विजेता ग्रेनेडा के एडरसन पीटर्स ने सतासी दशमलव मीटर के प्रयास के साथ अपना पहला डायमंड लीग खिताब जीता। वहीं भारतीय भाला फेंक स्टार नीरज चोपड़ा सतासी दशमलव आठ छः मीटर एक सेंटीमीटर की चूक के साथ दूसरे स्थान पर रही। वहीं 2023 यूरोपीय खेलों के चैंपियन जर्मनी के जूलियन वेबर पचासी दशमलव नौ सात मीटर की दूसरी दूरी के साथ तीसरे स्थान पर रहे। सेक्सटॉर्शन के मामले बढ़ रहे हैं, सोशल मीडिया पर रहे सावधान। जी हाँ, सोशल मीडिया पर उस सुपर फ्रेंडली महिला से सावधान रहें मैं जिससे आप इंस्टाग्राम, ट्विटर व फेसबुक पर मिलते हैं। वह एक गिरोह की सदस्य हो सकती है जो पूरे उत्तर भारत में लोगों को स्पष्ट यौन स्थितियों में लक्षित करती है और फिर पैसे की मांग करती है, मैं ताकि उन्हें सार्वजनिक प्लेटफॉर्म पर उजागर न किया जा सके। मैं सेक्सटॉर्शन के अधिकतर मामलों में अधिकांश पीड़ित पुलिस से संपर्क भी नहीं करते। मैं छात्रों से मांगी हुई राशि का भुगतान कर देते हैं। मैं ज़्यादातर मामले में जबकि एक महिला अक्सर स्पष्ट वीडियो कॉल में शामिल होती है। मैं एक बार कनेक्शन हो जाने के बाद वीडियो चैट के लिए जोर दिया जाता है। मैं कई बार महिला गिरोह की सदस्य प्रतिभागी होती है। हालांकि ज़्यादातर मामले में पुरुष चैट के दौरान अपनी पहचान छिपाने के लिए सॉफ्टवेयर और एप्लीकेशन का उपयोग करते हैं। मैं उसके बाद वह अभद्र बातचीत शुरू करते हैं। यहाँ तक कि अगर अगर पीड़ित उसी तरह से प्रतिक्रिया नहीं देते तो अच्छा तो स्क्रीनशॉट को स्क्रीनशॉट को यह दिखाने के लिए दिखाने के लिए मॉर्फ किया जाता है कि वे भद्दी हरकतों का हिस्सा है। मैं आरोपी एक छोटी राशि की मांग के साथ शुरू करते हैं, जैसे कि दस हज़ार रुपये, और इसे धीरे धीरे बढ़ाते हैं। मैं सेक्सटॉर्शन के बढ़ रहे मामलों को लेकर साइबर सेल शिमला ने एडवाइजरी जारी की है। मैं वहीं डीआईजी साइबर क्राइम मोहित चावला ने बताया कि पंजीकृत लोगों की तुलना में अधिक मामले हैं। मैं क्योंकि शिकायतकर्ता आमतौर पर मामले को आगे नहीं बढ़ाना चाहते। मैं सोशल मीडिया पर महिलाओं या पुरुषों द्वारा स्पष्ट वीडियो चैट के लिए लोगों से संपर्क करने और फिर ब्लैकमेल करने के मामले सामने आ रहे हैं। अब अपनी बिजली खुद बेचेगा हिमाचल बिजली बोर्ड। जी हां, Himachal Pradesh का बिजली बोर्ड अपनी बिजली खुद बेचेगा और सर्दियों में बिजली की खरीद भी खुद करेगा। मैं सरकार को अपना पुराना फैसला वापस लेना पड़ा है, मैं क्योंकि सरकार द्वारा जो नया विंग बनाया गया था उसके पास शक्तियां नहीं है। इस पर बिजली नियामक आयोग ने सरकार को निर्देश दिए हैं कि बोर्ड द्वारा बेची व खरीदी जाने वाली बिजली के करार करार Himachal Pradesh energy management cell नहीं कर सकता, क्योंकि वह इलेक्ट्रिसिटी एक्ट 2003 के प्रावधानों में शामिल नहीं है। ऐसे में बिजली बोर्ड से सिस्टम ऑपरेशन के जिस कार्यालय को इस सेल को ट्रांसफर किया गया वो नहीं किया जा सकता और इसे वापस बोर्ड के पास ही रखा जाना चाहिए। इस पर सरकार ने फिलहाल इस वित्त वर्ष के लिए चीफ इंजीनियर सिस्टम ऑपरेशन के दफ्तर को वापस बिजली बोर्ड में समाहित करने के निर्देश जारी कर दिए हैं। नीट यूजी काउंसलिंग का शेड्यूल बदला, अब इस डेट तक करवाएं रजिस्ट्रेशन। जे केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय ने एमबीबीएस से बीडीएस व बीएससी नर्सिंग दाखिले के लिए नीट यूजी 2024 काउंसलिंग का शेड्यूल में बदलाव किया है।
में एमसीसी ने NEET UG round two counselling के लिए रजिस्ट्रेशन विंडो तेरह से सोलह सितंबर तक के लिए फिर से खोल दिए। मैं उम्मीदवार एमसीसी की आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर संशोधित शेड्यूल देख सकते हैं। बता दें कि दरअसल हाल में एनएमसी स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा कई मेडिकल कॉलेजों को अनुमति पत्र यानी कि एलओपी जारी किए गए। मैं नीट यूजी राउंड टू के सीट मैट्रिक्स में नई एमबीबीएस सीटें जोड़ने के लिए शेड्यूल को बदला गया अच्छा अच्छा उन शेड्यूल को बदला गया है। मैं संशोधित कार्यक्रम के अनुसार NEET UG round two counselling के लिए रजिस्ट्रेशन की अंतिम तिथि 16 सितंबर 2024 से मैं चॉइस से फीलिंग और कॉलिंग सुविधा लिंक 16 सितंबर 2024 को रात ग्यारह बज के पचपन मिनट तक खुला रहेगा। मस्जिद के खिलाफ पालमपुर में प्रदर्शन। जी हां, चाय नगरी पालमपुर में अवैध मस्जिद के निर्माण के विरोध में हिंदू संगठनों के सैकड़ों कार्यकर्ताओं ने सड़क पर उतरकर उग्र प्रदर्शन किया। मैं भारत माता की जय, जय श्री राम तथा वंदे मातरम के नारों से पालमपुर गूंज उठा। वह सुबह लगभग ग्यारह बजे ग्यारह बजे के करीब गांधी मैदान में भारी संख्या में हिंदू संगठनों के कार्यकर्ता एकत्रित हुए तथा पालमपुर बाजार में प्रदर्शन किया तथा जमकर नारेबाजी भी की। रैली के रूप में यह प्रदर्शन नए बस स्टैंड पालमपुर तक पहुंचा, वह जहां हिंदू संगठन के नेताओं ने रैली में मौजूद कार्यकर्ताओं को भी संबोधित किया। मैं हिंदू संगठनों के कार्यकर्ताओं द्वारा विशेष समुदाय के लोगों से सामान इत्यादि न खरीदने का संकल्प लिया। वह संगठनों में स्थानीय लोगों से भी आह्वान किया है कि विशेष समुदाय के लोगों से कोई सामान इत्यादि न खरीदे, बल्कि स्थानीय लोगों से सामान खरीदकर उनके आर्थिकी को मजबूत बनाएं। वह हिंदू संगठन हिंदू संगठन के नेताओं ने स्थानीय लोगों को भी सलाह दी है कि थोड़े से पैसों के लालच में विशेष समुदाय के लोगों को अपने घर व दुकान किराए पर न दें। वह छूट-फूट घटनाओं के बीच हिंदू संगठनों का यह प्रदर्शन शांतिपूर्वक रहा। वह प्रदर्शन के दौरान शहर में भारी संख्या में पुलिस बल मौजूद रहा। वह शहर में अमन व शांति के लिए प्रशासन में पुलिस द्वारा पूरे पूरे प्रयास अमल में लाए गए। वह हिंदू संगठन के लोगों ने इस अवसर पर मस्जिद के बाहर भी जमकर प्रदर्शन किया तथा नारेबाजी भी की। वह शहर के बीचों बीच बनी अवैध मस्जिद को हटाने के भी प्रशासन से मांग की है। इन लोगों का कहना था कि जो भी अवैध निर्माण हुआ है उसको प्रशासन तुरंत गिराकर स्थानीय लोगों को राहत प्रदान करें। सरकारी भूमि खेल विभाग के नाम पर ट्रांसफर। जी हां, मंडी के पड्डल में प्रस्तावित इंडोर स्टेडियम के लिए सरकारी भूमि अब खेल विभाग के नाम पर ट्रांसफर हो गया है। वह जल्द ही इंडोर स्टेडियम को बनाने का कार्य शुरू हो जाएगा। मैं इंडोर स्टेडियम के लिए सरदार विधायक अनिल शर्मा ने अनिल शर्मा ने कसरत तेज कर दी है। मैं शनिवार को इंडोर स्टेडियम को बनाने के लिए शाही स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया से संबंधित आर्किटेक्ट की टीम व सदर विधायक अनिल शर्मा ने पड्डल का दौरा किया और संबंधित जमीन की पैमाइश की गई। वह विधायक ने पूरी टीम के साथ विचार विमर्श किया और इसका प्रारूप बनाने के लिए कहा। वह पड्डल मैदान में चौदह करोड़ से इंडोर स्टेडियम का निर्माण होगा।
भोरंज को नगर पंचायत बनाने के लिए करे सहयोग। जे विधायक सुरेश कुमार ने कहा कि उपमंडल मुख्यालय भोरंज को एक शहर का रूप देने और यहां सभी आधुनिक सुविधाओं का प्रावधान करने की दिशा में तेजी से कार्य किया जा रहा है। इसी कड़ी में भोरंज को नगर पंचायत का दर्जा प्रदान करने के लिए विस्तृत प्रारूप तैयार किया जा रहा है। इसके क्रियान्वयन के लिए स्थानीय निवासियों निवासियों के सहयोग की भी आवश्यकता रहेगी। मैं शनिवार को मैं शनिवार को तरकवा तरकवाड़ी में भोरंज कला एवं खेल मंच द्वारा आयोजित शायर उत्सव में मुख्य अतिथि के रूप में शिरकत करते हुए सुरेश कुमार ने कहा कि भोरंज को एक आदर्श उपमंडल मुख्यालय के रूप में विकसित किया जा रहा है। यहाँ अस्पताल भवन व लाइब्रेरी के लाइब्रेरी के विस्तार, स्टेडियम के निर्माण, समूह ताल में बस स्टैंड का निर्माण और समूह ताल के जीर्णोद्धार एवं सौंदर्यीकरण जैसे बड़े प्रोजेक्टों पर कार्य किया जा रहा है। मणिमहेश यात्रा के लिए मास्टर प्लान बनेगा। जी हां, उप मुख्य सचेतक केवल सिंह पठानिया ने कहा कि उत्तर भारत की प्रसिद्ध श्री मणिमहेश यात्रा के स्वरूप को और बढ़ाने के लिए एक विस्तृत मास्टर प्लान बनाने का मामला मुख्यमंत्री के समक्ष रखा जाएगा। वह शनिवार को विश्राम गृह छतराड़ी में लोगों की समस्याओं के समाधान को लेकर आयोजित कार्यक्रम में बोल रहे थे। केवल सिंह पठानिया ने कहा कि श्री मणिमहेश यात्रा उत्तरी भारत की सबसे प्रसिद्ध यात्राओं में से एक मानी जाती है। यात्रा में आने वाले श्रद्धालुओं की बढ़ती संख्या की दृष्टिगत और अधिक सुविधाएं उपलब्ध करवाने के लिए मामले को मुख्यमंत्री के समक्ष रखकर एक विस्तृत मास्टर प्लान तैयार किया जाएगा। जिला चंबा के साथ कांगड़ा जिला को भी मास्टर प्लान का हिस्सा बनाया जाएगा। उन्होंने कहा कि चूंकि इस वर्ष मणिमहेश यात्रा के दौरान श्रद्धालुओं की रिकॉर्ड तोड़ संख्या रही है, ऐसे में श्रद्धालुओं को सभी सुविधाओं की उपलब्धता को सुनिश्चित बनाया जाए बनाया जाना आवश्यक है। उप मुख्य मुख्य सचेतक ने कहा कि साहसिक, धार्मिक एवं इके पर्यटन के लिहाज से जिला जिला कांगड़ा चंबा के साथ लगते कई ऐसे अनछुए पर्यटन स्थल हैं जो कि विश्व पर्यटन जो जो कि विश्व विश्व पर्यटन मानचित्र पर अपनी जगह बना सकते हैं। कृषि मशीनरी खरीदने को मिलेगी सब्सिडी। जी हां, पंजाब सरकार ने राज्य में धान की पराली और अन्य फसल अवशेषों के इन सीटू खेत के अंदर और एक्स सीटू खेत के बाहर निपटाने के लिए सब्सिडी पर कृषि मशीनरी खरीदने के लिए किसानों और समूह को उन्नीस सितंबर तक एक और मौका दिया है। यह जानकारी देते हुए उप जिला साहिबजादा अजीत सिंह नगर आशिका जैन ने बताया कि इससे पहले वर्ष 2024-25 के दौरान सरकार द्वारा दिए गए पहले अवसर में जिले में अच्छा ऑनलाइन आवेदन देने वाले एक सौ इकसठ किसानों समूह में धान की पराली में आग लगने की घटना सुनी थी। वे पराली के इन फील्ड और आउट फील्ड प्रबंधन के लिए सब्सिडी पर कृषि मशीनरी खरीदने की मंजूरी दी गई है। मैं इससे पहले उपायुक्त आशिका जैन ने जिले में मशीनरी की उपलब्धता के बारे में जानकारी देते हुए बताया कि पिछले वर्ष तक जिले में ग्यारह सौ अठहत्तर सब्सिडी आधारित मशीनरी उपलब्ध कराई गई है। वहीं बता दें, उन्होंने कहा कि पंजाब सरकार द्वारा दिए गए दिए गए एक और अवसर के तहत सी आर फसल अवशेष प्रबंधन योजना के तहत पराली के उचित प्रबंधन के लिए कृषि उपकरणों की खरीद के इच्छुक किसान समूह अपना आवेदन ऑनलाइन जमा जमा कर सकते हैं। उक्त पोर्टल 19 सितंबर 2024 शाम पाँच बजे तक दे सकते हैं। उपायुक्त ने कहा कि इस योजना के तहत निजी किसान 50 परसेंट सब्सिडी और कस्टम हायरिंग सेंटर 80 प्रतिशत सब्सिडी जैसे पंचायतें, किसान उत्पादक संगठन, पंजीकृत किसान समूह और सहकारी समितियां आवेदन कर सकते हैं। पंजाब में चौरासी साल पुरानी मेडिकल क्लेम पॉलिसी में बदलाव के आदेश। जो पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट ने पंजाब सरकार को पिछले चौरासी साल से चली आ रही मेडिकल क्लेम पॉलिसी में बदलाव करने के आदेश जारी किए हैं। कोर्ट ने अपने ताज़ा फैसले में कहा है कि जिस तरह हरियाणा और केंद्र सरकार ने मेडिकल क्लेम पॉलिसी में संशोधन कर ये नियम बनाए हैं कि महिला कर्मचारी भी अपने ससुराल वालों के लिए मेडिकल क्लेम ले सकती है, उसी तरह पंजाब सरकार ने भी अपनाया है। मैं नियम मेडिकल क्लेम पॉलिसी के संबंध में निर्णय लें। मैं आदेश में आदेश में यह भी कहा गया है कि पंजाब सरकार अगली तारीख तक इस संबंध में हाईकोर्ट में हलफनामा दे। मैं हाईकोर्ट में इस मामले पर अगली सुनवाई 25 अक्टूबर को होगी। सेब के दाम में गिरावट से बागवानों को नुकसान, पिछले पंद्रह दिन में 300 से 400 रुपये की कमी। ये सेब राज्य हिमाचल के ऊंचाई वाले क्षेत्रों के सेब की लाली पर खेल चल रहा है। मैं बागवानों की माने तो ऊंचाई वाले क्षेत्र में सेब पर रंग के लिए स्प्रे नहीं होता है, मैं बल्कि प्राकृतिक तौर पर आता है। ऐसे में ऊंचाई वाले क्षेत्रों के सेब को व्यापारी स्टोर कर कम दाम पर खरीदकर लाखों रुपये कमाते हैं। मैं बता दूं कि प्रदेश व देश के अन्य मंडियों में सेब के दाम में पंद्रह दिन में तीन सौ से चार सौ रुपये प्रति पेटी की गिरावट आई है। वह लाभ के चक्कर में दाम गिराए जाते हैं, जिससे बागवानों को नुकसान हो रहा है। राहुल गांधी ने थपथपाई सीएम सुक्खू की पीठ, चिट्ठी में हिमाचल सरकार की इस योजना को सराहा। ये पार्टी के सर्वोच्च नेता की तारीफ से भला कौन खुश नहीं होगा। मैं कांग्रेस के प्रमुख चेहरे और लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी ने हिमाचल के सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू की पीठ थपथपाई है। राहुल गांधी ने लोकसभा में हिमाचल सरकार की बाल पौष्टिक योजना की प्रशंसा की। बता दें कि यही नहीं, राहुल गांधी ने सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू को बाकायदा पत्र भी लिखा। मैं अंग्रेजी में लिखे पत्र में राहुल गांधी ने सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू के नेतृत्व वाली सरकार की बाल पौष्टिक योजना की तारीफ की है। हिमाचल में इस योजना के लिए सरकार ने बारह करोड़ पचहत्तर लाख रुपये आवंटित किए हैं। जानिए क्यों हिमाचल को सोनम वांगचू ने कहा thank you, ये है पूरा मामला। जी हां, पर्यावरणविद और सामाजिक कार्यकर्ता सोनम वांगचू लद्दाख के लोगों की मांगों को लेकर लेह से दिल्ली तक की पदयात्रा के लिए निकले हैं। वे दिल्ली चलो पदयात्रा के दौरान शनिवार को केलांग पहुंचे। वे सोनम वांगचू का लाहौल स्पीति की विधायक अनुराधा राणा ने स्वागत किया और पदयात्रा में भाग लिया। One nation one election NDA सरकार के मौजूदा कार्यकाल में ही होगा लागू। जी हां, भाजपा नीत मौजूदा राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन यानी कि एनडीए सरकार अपने मौजूदा कार्यकाल में ही वन नेशन वन इलेक्शन को लागू करेगी। वह साथ ही सरकार को भरोसा है कि इस सुधार को सभी दलों का समर्थन मिलेगा।
बता दें कि सूत्रों द्वारा दी गई जानकारी के मुताबिक प्रधानमंत्री मोदी के नेतृत्व वाली एनडीए सरकार के तीसरे कार्यकाल के 100 दिन पूरे होने पर सत्तारूढ़ गठबंधन के अंदर एकजुटता शेष कार्यकाल में भी बनी रहेगी। वह सूत्र ने बताया कि निश्चित रूप से इसे इसी कार्यकाल में क्रियान्वित किया जाएगा, यह एक वास्तविकता होगी। राहुल गांधी सबसे बड़ा आतंकवादी, केंद्रीय मंत्री रवनीत सिंह के विवादित बयान। जी हां, बिहार के भागलपुर में वंदे भारत एक्सप्रेस के उद्घाटन मौके पर केंद्रीय रेल राज्य मंत्री रवनीत सिंह बिट्टू ने राहुल गांधी को देश का सबसे बड़ा आतंकवादी बताया। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि अगर एजेंसी को किसी पर सबसे पहले कार्रवाई करनी चाहिए तो वो है राहुल गांधी। इनका नाम आतंकवादी के लिस्ट में पहले नंबर पर होना चाहिए। हिमाचल में लागू होगा स्ट्रीट वेंडर एक्ट 2014, जहां तहां नहीं बैठ सकेंगे तह बाजारी। जी हां, Himachal Pradesh में स्ट्रीट वेंडर एक्ट 2014 सख्ती से लागू होगा। वह तह बाजारी अपनी मर्जी से जहां तहां नहीं बैठ सकेंगे। वह केंद्र सरकार के इस एक्ट को लागू करने की तैयारी में प्रदेश की अफसरशाही जुट गई है। बता दें कि नगर निगम शिमला में साल 2016-17 में इस एक्ट को लागू किया था। वह शिमला नगर निगम देश में ऐसा पहला निगम है वह जिसने एक्ट को लागू किया, लेकिन अब यह एक्ट फाइलों में दम तोड़ रहा है। वहीं मापका शासित नगर निगम ने शिमला में नौ नौ वेंडिंग के साथ करीब पंद्रह सौ पंद्रह सौ तहबाजारी बिठाने के स्थान तय किए थे। दो हज़ार सत्रह में नगर निगम और प्रदेश की सत्ता बदलने के बदलने के साथ यह एक्ट ठंडे बस्ते में चला गया। इस कारण शिमला में तहबाजारियों की समस्या बढ़ गई है। राज्य सरकार के उच्च अधिकारी ने बताया कि स्ट्रीट वेंडर एक्ट 2014 को अब पूरे प्रदेश में लागू किया जाएगा। पठानकोट मंडी फोरलेन पर मंजूरी को तैयार दो प्रोजेक्ट। जी हिमाचल को दिल्ली से बड़ा पैकेज मिलने की संभावना बढ़ गई है। वह प्रदेश में फोरलेन के दो नए प्रोजेक्ट शुरू होने वाले हैं। इन प्रोजेक्ट का बड़ा असर पठानकोट मंडी फोरलेन में देखने के लिए मिलेगा। वह शिमला मटोर नेशनल हाईवे के ज़्यादातर हिस्से की क्लियर क्लियरेंस के बाद अब मंडी में अब मंडी में छिटके दो प्रोजेक्ट जल्द शुरू होने की संभावना है। मैं बता दें कि एनएचएआई ने केंद्र सरकार को इसका प्रस्ताव भेजा था और मंजूरी मिलते ही अब निर्माण भी शुरू हो जाएगा। वह केंद्र सरकार ने पठानकोट मंडी के बीच बिजनी पद्धर मंडी तक के हिस्से को फोरलेन में तब्दील करने की मंजूरी दे दी है। हिमाचल से एनएचएआई ने केंद्र सरकार को मार्ग मार्ग के इन दोनों हिस्सों की डीपीआर भेजी थी और केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने इससे डीपीआर की जांच पूरी कर ली है। बता दें कि अब यह प्रोजेक्ट वन और पर्यावरण मंत्रालय के पास जाएगा। इस फोरलेन पर वाहनों की टॉप स्पीड 60 तय की गई है। वह 60 से अधिक गति से वाहन की गति को रोकने के लिए नेशनल हाईवे के फोरलेन में तब्दील होते ही जगह जगह सीसीटीवी भी लगाए जाएंगे। मैं एनएचएआई इन कैमरों का प्रयोग फिलहाल किरतपुर मनाली नेशनल हाईवे पर नेरचौक तक के हिस्से में कर रहा है। यहाँ कैमरे स्थापित किए गए हैं और 60 से अधिक रफ्तार पर चलने वाले वाहनों के चालान भी कट रहे हैं कट रहे हैं। बता दें कि एनएचएआई हादसों को रोकने के लिए यही व्यवस्था प्रदेश के दूसरे फोरलेन पर भी भविष्य में करेगा। दोस्तों, खबरों का सिलसिला समाप्त होता है। अगर जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि आपने इसको किस जिले पंचायत से देख रहे हैं। Thank you, all the best, जय हिंद, जय हिमाचल।